नमस्कार किसान भाईो मेरा नाम अर्विंद कुमार ATGC BIO TAKE KOMPANY से आज हम आये हुए हैं हनुमानगर जिले के अंदर जोडकियां गाउं के अंदर और जोडकियां में हमारे किसान भाई है राम सिंग जी हम उनके खेत के अंदर खड़ी हुए हैं और यहां पर यह जो है ते मेरे जो आपको मेन वीडियो बनाने का मकसदी है इस वीडियो को आप आगे से आगे शेयर भी ज़रूर कर देना आपको मैं दिखाना चाहता हूं यह इस फूल के अंदर चूंडे जो है वह आप देख सकते है विल्कुल बारी काई ये L3 स्टेज की सुन्डी है यानि इसकी उमर अभी तक लग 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 आप मानके चलिए साथ से आठ दिन की या छे दिन की सुन्डी है ये ये L4 में कनवर्ट होने वाली है अभी इसका रंग जो है फोड असा पीला और गुलावी रंग में ये दीरे-दीरे कनवर्ट हो रही है तो किसान भाईयों जिन किसान भाईयों के नर्मे अभी साथ दिन से उपर है फूल है और फूल के उपर सुन्डी दिकھ रही है तो आपको अगर ये टूब आउज लगा रहे हो तो ये tube लगाने के बाद भी आपको सुंडी नजर आएगी क्योंकि जो अभी already इसके अंदर सुंडी आपको दिख रही है ये 6-7 दिन की सुंडी है 5 दिन ये अंडे के अंदर रही होगी और उसके बाद में ये बाहर निकल के L1, L3 स्टेज के अंदर पहुंच चुकी है यानि अब तक इस सुंडी की उमर लग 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 अभी 10-12 दिन की हो चुकी है यानि जो पतंगा है पतंगे ने 12-13 दिन पहले एगलिंग कर दी थी उनसे आप जो है लारवा निकल निकल के अपने फूलों के उपर दिख रहे हैं तो अभी आप ये भी मान के चलें अगर इसके अंदर सुंडी अपने को दिखाई दे रही है किसान साथियों तो इसके अंदर अंडे भी होंगे ट्यूब लगाने के बावजूद भी आने वाले दिनों के अंदर हफते 10 दिन और 15 दिन के अंदर अंदर उन अंडों से सुंडी बाहर निकलेगी और आपके खेतों के अंदर आपको दिखेगी उस वक्त आप थोड़े से आप एक तरीके से मायूस भी होगे के यार हमने ये क्रेमिट पीवी डवली लगा भी ट्यूब भी लगा दी 10 दिन होगे 15 दिन होगे लेकिन हमें सुंडी दिख रही है लेकिन किसान साथियों मैं आपको बताना चाहूँगा ये अंडे और सुंडी को नहीं मारती है ये जो इनके एडल्ट होते हैं पतंगे हैं उनकी मैटिंग को रोकती है मैटिंग को रोकेगी तो जिससे अंडे पैदा नहीं होते लेकिन ये जो अभी खेत है ये 60-65 दिन का खेत है इसके अंदर और लेडी अंडे और सुंडी है तो आने वाले 10-15 दिनों में भी आपको सुंडी और अंडे दिखेंगे लेकिन आपको मायूस होने की जरूरत नहीं है और आने वाले दिनों में उन लार्वा से प्यूपा बनेगा प्यूपा से जो फर्दर आगे इनकी जो पीडी होगी उनसे एडल्ट बनेंगे फिडकले बनेंगे अगर अब आप इसका time to time application कर रहे हो PBW का क्रेमिट PBW का तो यह further उनकी मेटिंग को disrupt कर देगी उनके अंदर बादा डालेगी जिसे आगे आने वाली पीडी जो है वो उत्पन नहीं हो पाएगी और जिन किसान भा बाद उनमें से लार्वा निकलेंगे अता है उससे पहले पहले अगर आप इस ट्यूब का इस्तेमाल करते हो तो मैटिंग को रोकने के अंदर यह आपकी बहुत साहिता करेगी मैटिंग रुख जाती है तो आगे अंडे देने की जो परक्रिया है वो रुख जाएगी क्रेम आगे उनमें से लार यह जाओेगी क्रेंगे कियांती है यह वो रिणने के घद टेंगे वंका इदियो हांएगी dark are उर्वा area